हेलो दोस्तों, my self Krushna louhan और स्वागत है आपका अपने चैनल पर। दोस्तों, आज की वीडियो में आपको बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन मैं करवाने जा रही हूँ, जिसका टाइटल रहेगा मशीनी अनुवाद। ये हिंदी साहित्य का जो आपका 10 से 14 नंबर तक के जो क्वेश्चंस यहाँ से आएंगे उसमें से मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। Every time it repeats, so I am going to make you understand about this question. Let's start. मशीनी अनुवाद का अर्थ, इसमें हम मशीन के अनुवाद से संबंधित बातें समझेंगे, यानी एक तरह से मशीन किस तरह से ट्रांसलेट करती है। इस क्वेश्चन का टाइटल का मीनिंग तो यही बनता है यहाँ पे, और इसी के अकॉर्डिंग आपको हम यहाँ पे ट्रांसलेटिंग करना, यानी मशीनी तरीके से ट्रांसलेटिंग कैसे की जाती है हिंदी में साहित्य में, वो हम आज समझेंगे। So in the sense we are going to make learn this question. मशीनी अनुवाद का अर्थ और स्वरूप बताते हुए इसके विकास क्रम पर प्रकाश डालिए। तो सबसे ज़्यादा जरूरी हमें इसका पहले अर्थ निकालना, अर्थ के बाद किस तरह से इसको हम सीक्वेंस में लेके चलते हैं, या मशीनी अनुवाद के सीक्वेंसेस क्या होते हैं, इसके विकास क्रम यानी इसके बिल्कुल डिटेल में पॉइंट टू पॉइंट हम डिफाइन कैसे करते हैं। तो यहाँ पे देखिए, अनुवाद जो है एक पुनर्सर्जन की प्रक्रिया है। पुनर्सर्जन क्या होता है? जो दोबारा से उसको अर्जन यानी इकट्ठा कर लिया जाता है, जिसमें अनुवादक जो है अनुभूति के गहरे धरातल पर पहुंचकर मूल पाठ के साथ तादात्म्य स्थापित करता है। तो यहाँ पे शुद्ध हिंदी लिखी हुई है, मैं आपको सरल करके बताती हूँ। जिसमें जो ट्रांसलेटर है यानी जिसको भी ट्रांसलेट करना है, अनुभूति के गहरे धरातल पर यानी कि वो फील करके उस चीज को महसूस करके उसको उस धरातल यानी उस पॉइंट पर लेकर आता है, और मूल पाठ के साथ यानी जो बताना चाहता है मूल पाठ उसके साथ उसको एडजस्ट करता है, स्थापित करता है, तादात्म्य करता है। या यहाँ पे समन्वित लिख सकते हो आप, समावेशी लिख सकते हो, जिसमें अनुवादक अनुभूति के आधार पर यानी महसूस करके उसके गहरे धरातल पर पहुंचकर, यानी जो भी चीज हम करने जा रहे हैं पहले उसके हम मूल जो उसकी फीलिंग्स है उसमें कहना क्या चाह रहे हैं वो समझकर हम क्या करेंगे, उसको अपनी अनुभूति के अकॉर्डिंग यानी अपनी समझ के अकॉर्डिंग, जैसे कि अभी मैं कर रही हूँ इस सेंटेंस को मैं अपनी अनुभूति के गहरे धरातल पर ले जाऊंगी और मूल पाठ के साथ यानी जो आपको करवा रही हूँ उसके साथ इसको एडजस्ट कर दूंगी या उसके साथ इसको समावेशित कर दूंगी। ठीक है, तो ये सेंटेंस का मतलब यहाँ पे बनता है। जैसे कि आप भी खुद भी करते हो, किसी भी चीज़ को, इंग्लिश की कोई चीज़ हो जाती है, अदर किसी लैंग्वेज की कोई चीज़ हो जाती है, उसको आप क्या करेंगे, अपनी अनुभूति के गहरे धरातल पर पहुंचकर यानी अपनी फीलिंग्स को मतलब उस चीज़ को पढ़कर अपनी फीलिंग्स के साथ उसको मूल पाठ को यानी कि जो भी उसमें लिखा हुआ है उसको अपने उस फीलिंग के साथ एडजस्ट करेंगे। ठीक है, इसका मतलब हुआ कि अनुदित पाठ में वही विचार, यानी कि जो भी हम ट्रांसलेट कर रहे हैं उस पाठ में वही विचार रहते हैं जो स्रोत और पाठ के अनुवाद में है, यानी जो भी हम सोर्स हम लेके बैठे हैं उसके ट्रांसलेशन में भी वही चीजें होनी चाहिए। देखिए, लैंग्वेज में सरल किया जा सकता है, लेकिन मूल भाव उसका वही होना चाहिए जो वहाँ पे उसमें लिखा हुआ है, यानी कि जो यहाँ पे अभी लिखा हुआ है मैं उसको आपको सरल करके बता रही हूँ, लेकिन है तो वही, मैं उसको दूसरी किसी चीज में चेंज नहीं कर रही हूँ, सिर्फ उसको सरल कर रही हूँ। जब तक वाक्य शब्द और अर्थ के स्तर पर स्रोत भाषा लक्ष्य भाषा में व्याप्त संदिग्धता को हम नहीं जान लेते, यानी जब तक हम किसी वाक्य के शब्दों या उसके अर्थों के स्तर पर, उसके लेवल पर स्रोत भाषा यानी जिसको भी हम समझ रहे हैं स्रोत भाषा उसको बोलेंगे, और लक्ष्य भाषा में स्रोत भाषा कौन सी होगी जिसको हम चेंज कर रहे हैं, और लक्ष्य भाषा क्या है जिसमें चेंज कर रहे हैं, उसमें व्याप्त संदिग्धता को हम नहीं जान लेते, उसमें व्याप्त जो भी शक है, हमारा डाउट्स हैं, उसको हम जब तक पकड़ नहीं लेते तब तक मशीनी अनुवाद नहीं हो सकता। यानी ये एक सिंपल सी बात मैं आपको बताती हूँ, अगर आप ट्रांसलेशन किसी चीज़ की करने जा रहे हो और उसमें जो भी आपको डाउट्स हैं, अगर पहले आप उनको कैच नहीं करते हो, आप उनको नहीं समझ पाते हो, तो आप ट्रांसलेट जो है नहीं कर पाओगे, किसी भी भाषा में नहीं कर पाओगे। वो स्रोत भाषा आपकी कोई भी हो, कोई भी आपकी लक्ष्य भाषा हो, उसको आप चेंज नहीं कर पाओगे। विशेषकर वैज्ञानिक साहित्य का अनुवाद, यानी जितना भी वैज्ञानिक साहित्य है उसका अनुवाद मशीनी अनुवाद द्वारा संभव है। यानी मशीन उसको क्या कर सकती है, मशीनी मीन्स क्या है, एक तरह से उसको ट्रांसलेट कर देना, मशीनी अनुवाद द्वारा संभव है। कारण यह है कि वैज्ञानिक साहित्य में संदिग्धता बहुत कम होती है, यानी कि जो वैज्ञानिक साहित्य एग्जैक्ट माना जाता है, अभी किसने किस तरह से, किस पॉइंट ऑफ व्यू से किसको तथ्य को उसने सही बताया है और उसको एग्जैक्ट जो डेट कालक्रम दिया है, वो उसमें संदिग्धता यानी डाउट्स हमारे बहुत कम होते हैं। उसके सभी कथन प्राय अभिधात्मक होते हैं, परंतु साहित्यिक भाषा में लक्षणा और व्यंजना की अधिकता रहती है। तो इसमें यहाँ पे कहने का मतलब ये है, जैसे शब्द शक्ति होती है हमारी तीन तरह की होती है, मैं ये वीडियो बना चुकी हूँ, आप देख सकते हैं जाकर। जैसे कि शब्द शक्ति के तीन प्रकार होते हैं, अभिधा शक्ति, व्यंजना शक्ति और लक्षणा शक्ति। तो अभिधा शक्ति में क्या बताया गया था यहाँ पे, परंतु साहित्यिक भाषा में लक्षणा और व्यंजना की अधिकता रहती है। अब साहित्यिक भाषा में लक्षणा और व्यंजना की अधिकता से मतलब यहाँ पे क्या है कि जो चीज होती है बिल्कुल उसको एग्जैक्ट वैसे ही बताया जाता है, यानी उसको या तो किसी चीज का उदाहरण देकर समझाया जाता है, जैसे कि किसमें होता है, लक्षणा में होता है, जिसके जिस तरह से उसमें लक्षण होते हैं उसको उसी तरह से साहित्य को बताया जाता है। और इसमें व्यंजना का मतलब क्या है, एग्जैक्ट जो चीज होती है डायरेक्ट उसको उसी वे में समझाना, ना कि उसको किसी तरह से ट्रांसलेशन करना। अभिधात्मक में होता है कि उसके अन्य कई तरह के जो एग्जाम्पल देकर हम उस चीज को समझाएं।
अब साहित्यिक भाषा में क्या है, जितनी भी साहित्यिक भाषा है उसमें लक्षणा व्यंजना शब्द शक्ति का ज्यादा यूज देखा जा सकता है, आप ऐसे लिख सकते हो, और अभिधात्मक शब्द शक्ति का प्रयोग उसमें कम देखा जाता है। इसलिए साहित्यिक रचनाओं का मशीनी अनुवाद संभव नहीं है। ठीक है, कम से कम हम यह तो कह सकते हैं कि साहित्यिक रचना का मशीन द्वारा अनुवाद करना अत्यधिक कठिन है। यानी साहित्यिक जितनी भी रचनाएं हैं मशीन द्वारा उनका अनुवाद नहीं हो सकता है, क्योंकि वो हिंदी में या उस समय की जो भी खड़ी बोली भाषा में की गई थी तो उसको मशीनी अनुवाद करना संभव नहीं है, क्योंकि मशीन में मानक भाषाएं होती हैं, जैसे कि हिंदी होगी, इंग्लिश होगी, अरबी, फारसी, ये जो मानक भाषाएं होती हैं, या फिर हमारे भारत में जो 22 भाषाएं हैं वो भी मानक होती हैं जो मानी गई हैं किसी समाज द्वारा। लेकिन मशीनी अनुवाद उसको अनुवादित करने में असफल क्यों है? क्योंकि जो ये साहित्यिक रचनाएं सारी उस समय की बोली में जिसकी कोई मानक भाषा नहीं थी, यानी बोली को कोई मान्यता नहीं प्राप्त होती है, आप जानते हैं, तो उस भाषा में इनको लिखा गया था और उसको मशीन किस तरह से अनुवाद कर देगी, नहीं कर सकती है। मशीन वहां पे क्या हो जाएगी, फेल हो जाएगी। ये सिर्फ भाषा से भाषा में ट्रांसलेशन कर सकती है, न कि बोली से भाषा में कर देगी। ठीक है, ये सिर्फ काम कौन कर सकता है, इंसान कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे आगे बढ़ते हैं। फर्स्ट पॉइंट इसका क्या है, मशीनी अनुवाद का अर्थ। मशीनी अनुवाद का अर्थ होता है कंप्यूटर द्वारा स्रोत भाषा को लक्ष्य भाषा में किसी पाठ का अनुवाद करना। यानी मीन्स क्या है, एक मानक भाषा होनी चाहिए जिससे हम दूसरी मानक भाषा में उसको ट्रांसलेशन उसकी करना चाहते हैं। जैसे यहाँ से हम क्या चाहेंगे कि अंग्रेजी जो मानक भाषा है पूरे संसार में मानक मानी जाती है, और उसको हम हिंदी में ट्रांसलेटेड कर रहे हैं, या फिर उसको हम पंजाबी में कर रहे हैं, या फिर द्रविड़, कन्नड़, इस तरह से जिन लैंग्वेज में जो मान्यता है, भाषाएं मानी जाती है, उनमें ट्रांसलेशन कर रहे हैं कंप्यूटर द्वारा, तो उसको बोला जाता है मशीनी अनुवाद। मैं आपको ये चीज समझा चुकी हूँ। आप इस क्वेश्चन को स्टार्ट करेंगे पहले अर्थ से, अगर ये आप यहाँ से शुरू करना चाहते हैं, यहाँ से भी आप इस क्वेश्चन को शुरू कर सकते हैं। ये चीजें आप बाद में भी ऐड कर सकते हैं। ये अगर जो कंटेंट है यहाँ का आपको अगर टफ लगता है तो आप इस क्वेश्चन की स्टार्टिंग अगर यहाँ से भी करते हैं तो भी आपके नंबर कहीं नहीं जाएंगे, आप इसको पलट सकते हैं। इसमें से भी कुछ सेंटेंसेस आप चाहें तो जो है क्विट कर सकते, छोड़ सकते हैं। तो यहाँ पे इसका मतलब क्या बताया है, कंप्यूटर द्वारा स्रोत भाषा यानी कि इंग्लिश और वहां से लक्ष्य भाषा यानी हिंदी, इंग्लिश से हिंदी में करने वाली भाषा, ठीक है, को किसी भी पार्ट के किसी भी पार्ट को अनुवाद करना मशीनी अनुवाद कहलाता है। जिस प्रकार एक सामान्य अनुवादक विश्लेषण, भावांतरण और समावेशन। अनुवादक कौन होता है? ट्रांसलेटर, जो कि ट्रांसलेट करने वाला होता है। वो पहले विश्लेषण करता है, यानी उस चीज को समझता है, उसके टुकड़े करता है, अलग अलग पार्ट्स में उसको डिफाइन करता है। जैसे मैंने क्वेश्चन को कर रखा है, पहले मैं क्या समझाऊंगी, फिर मैं क्या समझाऊंगी, इसके बाद फिर उसको भावांतरण यानी उसको अपनी फीलिंग्स में लेके आएगा। जैसे मैंने आपको ये सरल करके बताया है, फिर उसका वो करेगा, समावेशन करेगा या समायोजन करेगा। समायोजन करने के बाद उसी प्रकार कंप्यूटर को भी इस प्रक्रिया से गुजरना पड़ता है। यानी भाषा से दूसरी भाषा में करते हुए सबसे पहले उसको विश्लेषण करना होता है। विश्लेषण मीन्स यहाँ पे एक ये भी चीज देखी जाती है कि जैसे कि हिंदी में जितने टफ शब्द मीन्स वर्ड जो यूज होते हैं उनका विश्लेषण करना कि किस तरह के शब्दों का प्रयोग किया गया है, फिर उसमें भावना क्या डाली गई है, उसके बाद फिर उसको समायोजित कर देते हैं, यानी कि ट्रांसलेशन उसकी कर देते हैं। ये भी कंप्यूटर को करना होता है। जिस प्रकार मानव स्रोत भाषा के पाठ को पढ़कर उसका विश्लेषण करता है, फिर उसके कथ्य को यानी कि उसके बात क्या कही गई है, कथन को लिख सकते हो, समझता है। उसी प्रकार पुनः मानव कोश की सहायता से, मानव कोश कौन सा होता है, या तो अपने खुद की मतलब जो वर्ड मीनिंग होते हैं वो, या फिर कोई डिक्शनरी से लक्ष्य भाषा में यानी कि जैसे अंग्रेजी से हिंदी में उसका अंतरण कर देता है या ट्रांसलेशन कर देता है, अनुवाद कर सकता है। आप यहाँ ये लिख सकते हो। मानवीय अनुवाद की प्रक्रिया में लक्ष्य भाषा की संरचना, मानवीय अनुवाद यानी कि जैसे हम करते हैं उस प्रोसेस में लक्ष्य भाषा यानी कि हिंदी, इसकी संरचना और सांस्कृतिक आधारों को विशेष महत्व दिया जाता है। यानी अब हम मान लीजिए कि हम इंग्लिश से हिंदी में उसको ट्रांसलेशन कर रहे हैं, उसकी ट्रांसलेशन कर रहे हैं, तो हमें क्या है, हिंदी के हमें वो शब्द जिस तरह से व्याकरण की दृष्टि से हमें वो शब्द हिंदी के और उसकी संस्कृति के आधार पर उन शब्दों को ज्यादा महत्व देना पड़ेगा जो हिंदी में मान्य है, जो लोग समझते हैं और जिसके अकॉर्डिंग उन शब्दों के आने से लोग उसकी भावना को भी जल्दी समझ पाते हैं, उस तरह से उनको भी ऐड करना होता है। यहाँ पे ये बात कही गई है। विश्लेषण की प्रक्रिया को हम पार्सर कहते हैं। अब यहाँ पे विश्लेषण यानी इंग्लिश की कुछ शब्दों को जब हम पढ़ते हैं तो उसको हम क्या कहते हैं, पार्सर कहते हैं। यानी देखते हैं कि उसमें कितने टफ वर्ड यूज किए गए हैं, क्या उसमें लक्षण है, व्याकरण की दृष्टि से क्या प्रयोग किया गया है। और समायोजन को जनरेटर कहते हैं। यानी किसी चीज को जब इंग्लिश या किसी अदर लैंग्वेज बोल सकते हो आप, जरूरी नहीं है, ये तो मैं समझा रही हूँ आपको। किसी लैंग्वेज से यानी स्रोत भाषा से जब हम लक्ष्य भाषा में यानी इंग्लिश से जब हम उसको हिंदी में लेकर आते हैं, समायोजित करते हैं, थर्ड प्रोसेस जो है उसको हम जनरेटर कहते हैं। मशीनी अनुवाद में मशीन ही भाषा विश्लेषण करती है, द्विभाषी और बहुभाषी कोश का निर्माण करती है। यानी कि दो से ज्यादा लैंग्वेज है, एक से ज्यादा लैंग्वेज यानी कि दो लैंग्वेजेस होगी। यानी इंग्लिश को अगर हम हिंदी के साथ साथ यहाँ पे हम मराठी में चेंज करना चाहते हैं तो ये भी हो सकता है। और बहुभाषी क्या, कन्नड़, तेलुगु, मलयालम, जो मराठी है, पंजाबी है, इस तरह से इन लैंग्वेजेस में अगर हम चाहते हैं तो बहुभाषी कोश का निर्माण भी इसको करना पड़ता है। भाषा के आधार पर अनुदित सामग्री का विश्लेषण और मूल्यांकन करती है।
जो हमारी भाषा है उसके आधार पर जो भी हम अनुवाद करने वाली सामग्री हमें मिलती है, फिर उसका विश्लेषण और मूल्यांकन किया जाता है कि ये क्या करेक्ट बनी है या इसमें कोई कमी रही है या नहीं है। इसमें सिर्फ अंतर केवल इतना है कि अनुवाद कार्य में जो काम मानव करता है वही काम मशीन अर्थात कंप्यूटर भी करता है। कंप्यूटर अनुवाद के क्षेत्र में सर्वाधिक प्रगति जो है पश्चिमी देशों ने की है, क्योंकि सबसे पहले देखिए कंप्यूटर का अगर विकास कहीं से हुआ है तो वो कहाँ से हुआ है, विदेशों में ही हुआ है। जापान ने भी इस दिशा में काफी कार्य किया है, यानी कि मैक्सिमम लैंग्वेज को अगर तभी तो लैंग्वेज को क्या किया जाता है, ट्रांसलेशन डाल के उसकी हमारे किसी भी देश की संस्कृति को, उसकी परंपरा, विचारों को समझा जाता है। इधर भारत भी मशीनी अनुवाद के क्षेत्र में सर्वाधिक और निरंतर विकास करता जा रहा है। यानी हमारे इंडिया में भी अब क्या हो रहा है, सबसे पहले काम क्या होता है कि भी हम अपनी किसी जो खड़ी बोली है उस खड़ी बोली से हम मानक भाषा में लेके आते हैं, मानक भाषा से फिर अदर संसार की कोई और दूसरी भाषाएं हैं उनमें ट्रांसलेशन करने के बाद समझते हैं चीज़ को कि क्या कहा गया है। मशीनी अनुवाद का आरंभ सन 1956 में जॉर्ज टाउन विश्वविद्यालय वॉशिंगटन के machine translation research and language project के अंतर्गत किया गया। तो ये आप इसको याद करना पड़ेगा। 1956 में जॉर्ज टाउन विश्वविद्यालय था, कहाँ का, वॉशिंगटन का, और उसके machine translation research and language project के अंतर्गत इसको किया गया था। लेकिन इससे भी पूर्व सन 1939 में रूस के दो वैज्ञानिकों हिमरनोव और प्रयांस्की ने इस क्षेत्र में पहल की थी। 1939 में रूस के दो वैज्ञानिक थे, हिमरनोव और प्रयांस्की। उन्होंने 31 जुलाई 1944 को मास्को में इसका प्रदर्शन भी किया था। लेकिन इस मॉडल की स्मरण शक्ति केवल 1000 शब्दों तक सीमित थी। मॉडल क्या था, कंप्यूटर उन्होंने छोटा सा बनाया था, जो भी मशीन थी उनकी, तो उसमें केवल सिर्फ 1000 जो वर्ड्स हैं वो लिमिटेड थे। और 1954 में न्यूयॉर्क के IBM computer द्वारा रूसी भाषा से अंग्रेजी भाषा में इसका अनुवाद किया गया था। इसमें अर्थ की ओर विशेष ध्यान नहीं दिया गया था कि इसमें अर्थ जो उसका भाषा का अनुवाद करते हुए क्या एग्जैक्ट निकल रहा है या नहीं है। जैसे कि आप भी देखते हैं गूगल ट्रांसलेटर पर अगर आप हिंदी में कोई सेंटेंस लिख देते हैं तो उसका एग्जैक्ट वो मीनिंग नहीं निकलता जो कि एग्जैक्ट होना चाहिए, वो सिर्फ वर्ड को पकड़ के उसका मीनिंग निकाल देता है। इसमें अर्थ की ओर विशेष ध्यान नहीं दिया गया। लेकिन आगे चलकर अमेरिका के MIT ने इस दिशा में विधिवत प्रयोग करना आरंभ किया, यानी कि बिल्कुल उसने सीक्वेंस में इसका मेथड के साथ इसका प्रयोग किया और जल्दी ही उसने प्रोग्रामिंग भाषा को मेट कर लिया, यानी कि प्रोग्राम भाषा जो उसकी प्रोग्रामिंग उसको उसने कमिट कर लिया।
प्रोफेसर गिजैती इस संगोष्ठी के संचालक अध्यक्ष थे। किस संगोष्ठी के? प्रोग्रामिंग भाषा कमेटी के। इसी बीच रेड कॉरपोरेशन के कैलिफोर्निया के प्रोफेसर डेविस डी हैज ने एक ऐसा प्रोग्राम बनाया। ये आप सारी चीजें चाहें तो ऐड कर सकते हैं, कुछ मेन पॉइंट्स अगर आपको लगता है कि सिर्फ 2 या 3 वैज्ञानिकों के द्वारा बनाई गई कोई चीज हम यहाँ डालें तो डाल सकते हो आप। सबसे पहले और सबसे लास्ट वाली भी डाल सकते हैं, कंप्यूटर की जिसने खोज की थी शुरू में, लास्ट में किसने इसको जो है एग्जैक्ट रूप दिया। इस पद्धति को डिपेंडेंसी एनालाइजर की संज्ञा दी गई है। इस प्रोग्राम के अनुसार वाक्य के अंतर्गत घटकों के पारस्परिक संबंध यानी कंटेंट के आपसी रिलेशन और आपस आशय मशीनी अनुवाद द्वारा स्पष्ट हो जाते हैं। इसमें दो बातें महत्वपूर्ण हैं, यानी कि वाक्य के अंतर्गत घटकों के पारस्परिक संबंध, जो भी कंटेंट है उसके आपसी रिलेशन और उसका मीनिंग क्या है, मशीनी अनुवाद द्वारा स्पष्ट हो जाता है। जैसे कि क्रिया का कर्ता, कर्म से संबंध, वचन के अनुसार परिवर्तन। तो ये चीजें क्या है इसमें व्याकरण की दृष्टि से अगर क्रिया का कर्ता कौन है और कर्म से उसका क्या संबंध है, फिर वचन के अनुसार उसमें परिवर्तन कैसे होता है। जैसे कि ही के साथ यहाँ पे पांचवी फॉर्म लगती है, ही एट्स, और यहाँ पे दे के साथ ईट लगता है, सिंपल। तो इस तरह से हिंदी की बात हो रही है यहाँ पे। मशीनी अनुवाद के लिए तीन बातों पर विशेष बल दिया गया है। पहला, मशीन जो कंप्यूटर होती है। दूसरा, उसकी उपयुक्त प्रोसीजर प्रक्रिया क्या होती है। तीसरा, वैज्ञानिक ढंग से सुविचारक भाषाएं सूचनाएं क्या होती हैं, यानी उससे फिर आउटपुट क्या निकलता है। ऐसी संभावना है कि कंप्यूटर शीघ्र ही संसार को ग्लोबल विलेज के रूप में बना सकता है और जीवन और जगत के प्रत्येक क्षेत्र में यह प्रवेश कर जाएगा, यह भी संभव है। यद्यपि माननीय मेधा ने कंप्यूटर का निर्माण किया है, लेकिन यह शीघ्र ही मानव के समान काम करने लग जाएगा। इससे उत्पन्न होने वाले परिणामों के बारे में हम आज कल्पना नहीं कर सकते हैं। पहला इसमें जैसे कि मशीन का क्या होता है, हार्डवेयर कंप्यूटर होता है। प्रक्रिया सामग्री में क्या होता है, सॉफ्टवेयर प्रक्रिया सामग्री या उपयुक्त प्रक्रिया, वैज्ञानिक रूप से संगठित सुविचारक सूचनाएं जो इसमें है। अब यहाँ पे आगे इसकी डिटेल आपको देनी है। सन 1971 में प्रथम माइक्रो प्रोसेसर बना। यह 1 किलोबाइट सूचनाएं संचित यानी इकट्ठी स्टोर कर सकता था। कितनी? 1 किलोबाइट। लेकिन आज 64 किलोवाट के चिप बनाए जा रहे हैं। दूसरी ओर 256 किलोवाट के चिप बनकर तैयार हो चुके हैं। ऐसी आशा की जा रही है कि शीघ्र ही 10 लाख बिट मेगावाट के स्मृति चिप यानी मेमोरी चिप, जो SD card भी बोलते हो आप उसको, बनकर तैयार हो जाएंगे। मशीनी अनुवाद के लिए कंप्यूटर की परम आवश्यकता है। इसके द्वारा हम एक भाषा को दूसरी भाषा में परिवर्तित कर सकते हैं।
वस्तुतः दोनों भाषाओं के बीच में एक ऐसा माध्यम होना चाहिए दोनों भाषाओं को अच्छी तरह से जानता हो। यह मध्यस्थ यानी कि यह मीडिएटर ही तकनीकी शब्दावली में इंटरप्रेटर कहा जाता है। इसको क्या कहा जाता है? इंटरप्रेटर कहा जाता है। हिंदी में इसे हम दुभाषिया या भाषांतरकार कहते हैं। उदाहरण के रूप में यदि हमें तेलुगु से हिंदी में अनुवाद करना हो तो इंटरप्रेटर एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा तेलुगु पाठ हिंदी में ट्रांसलेशन उसकी हो जाती है। भाषांतर का हम हायर लेवल लैंग्वेज कह सकते हैं। भाषांतर को हम क्या कह सकते हैं? हायर लेवल लैंग्वेज कह सकते हैं। हिंदी में इसे हम उच्च स्तरीय भाषा कहेंगे। वस्तुतः कंप्यूटर का निर्देशों का पालन करता है और उन्हीं के अनुसार कार्य करता है। निर्देश मशीन को काम करने के लिए प्रोग्राम देते हैं, यानी कि जो डायरेक्ट उसको इंस्ट्रक्शंस हम देते हैं वो उसको काम करने के लिए यहाँ पे इंस्ट्रक्शन दी जाती है और वह काम शुरू कर देता है। इसे हम प्रोग्रामिंग भी कहते हैं। आज सॉफ्टवेयर के रूप में हमारे पास आज्ञा, संपादन, विनिमय, मिटाने, टंकण के अनेक यूनिट हैं। मशीनी अनुवाद की दृष्टि से दो कार्य महत्वपूर्ण हैं। पहला है शब्दकोश। शब्दकोश क्या होता है, जिसको आप डिक्शनरी बोलते हो। जब तक दुभाषी उच्च स्तरीय कोश जो है तैयार नहीं हो जाता तब तक मशीनी अनुवाद नहीं हो सकता। इसी भाषा के संदर्भ में मशीनी अनुवाद का श्री गणेश हुआ था। इस दिशा में अमेरिका के राष्ट्रीय विज्ञान फाउंडेशन, थल सेना, जल सेना और वायुसेना ने विशेष योगदान दिया। वस्तुतः अमेरिका ने सामयिक महत्व को सामने रखकर यह कार्य आरंभ किया। सामयिक का मतलब यहाँ पे क्या होता है? सबका भला। इस दृष्टि से सभी भाषा अमेरिका के राजनेताओं के लिए विशेष महत्व रखती हैं। फलस्वरूप जॉर्ज टाउन विश्वविद्यालय के 50,000 शब्दों का रूसी अंग्रेजी कोश तैयार किया गया, जिसमें रसायन शास्त्र, भौतिक शास्त्र, जीव विज्ञान, समाज विज्ञान के शब्दों को सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंस दिया गया। इसी प्रकार मैकग्रॉहिल कंपनी ने चीनी अंग्रेजी कोश में लगभग 2.5 लाख शब्द संकलित यानी ऐड किए। संभव है कि मशीन का अर्थ जो है बोध करने में समर्थ न हो, यानी कि ज्ञान ना दे सके, या मीन्स उसका क्या है, उसका बिल्कुल एग्जैक्ट समझा ना सके, इसलिए प्रयोगों के संदर्भ में अर्थ प्रदान करने की क्षमता को विकसित किया जा सकता है। अतः प्रयोग कोश हमारे लिए नितांत आवश्यक बहुत जरूरी है, इसके बिना हम अर्थ स्पष्ट नहीं कर पाएंगे। डॉक्टर कैलाश चंद्र भाटिया ने प्रक्रिया के विभिन्न स्रोतों की एक सूची तैयार की है, यानी यहाँ पे अनुवादित करने के लिए। दूसरा पॉइंट इसका बनता है भाषिक, यानी भाषा ही बोल सकते हो, विश्लेषणात्मक अध्ययन। भाषा का विश्लेषणात्मक अध्ययन। पहले पहल भाषिक विश्लेषण और कंप्यूटर प्रोग्रामिंग को एक साथ रखा गया था, यानी भाषा को विश्लेषण करना और कंप्यूटर दोनों को एक साथ रखा गया था, लेकिन बाद में दोनों को अलग कर दिया गया क्योंकि भाषिक विश्लेषण में से कुछ न कुछ अदला बदली करनी पड़ती।
करनी पड़ती है, जो कि सारे प्रोग्राम को प्रभावित फिर कर देती है। दो भाषाओं में होने वाले अनुवाद का कार्य भाषिक विश्लेषण पर ही निर्भर करता है। सबसे पहले प्रत्येक शब्द और संदर्भ के अनुसार उसके अर्थ को निश्चित किया जाता है और बाद में अर्थ को अन्य भाषा में रूपांतरित किया जाता है। इसके लिए हमें बार बार शब्दकोश की आवश्यकता पड़ती है, लेकिन हिंदी में कई शब्द प्रसर्ग भी हैं, क्रिया रूप भी हैं, यानी कि जो डिफिकल्टी देते हैं। उदाहरण के रूप में से से प्रसर्ग रूप भी बनता है और क्रिया रूप भी बनता है। से करण कारक का चिन्ह भी है और अपादान का भी है। संक्षेप में हम कह सकते हैं कि प्रत्येक भाषा का भाषिक पक्ष यानी उसका भाषा का पक्ष काफी उलझा हुआ है, जिसे अलग करना अत्यधिक कठिन है। व्याकरण के सिद्धांतों और कोश की सहायता से, व्याकरण के जो नियम कानून है उसके अकॉर्डिंग और डिक्शनरी की सहायता से कंप्यूटर एक भाषा के वाक्य को दूसरी भाषा में जो है अनुवादित कर देता है। यद्यपि शाब्दिक अनुवाद बड़ा सरल है, लेकिन यह बेतुका और अटपटा भी है। मशीन की अपनी सीमाएं होती हैं। जब तक एक विशाल शब्दकोश नहीं बन जाते, यानी पूरी तरह से कई बार होता है कि आप किसी शब्द को ट्रांसलेटर पर खोजते हो और वो उसकी डिक्शनरी में नहीं दिखाता, तो did you mean करके वो कुछ अलग सा शब्द आपको दिखाता है, जो कई बार तो एग्जैक्ट आप जो चाहते हो वो होता है, और कई बार ऐसा होता है कि वो आपके शब्द ढूंढने से अलग मिलता है। तो इसमें सबसे ज्यादा जरूरी है कि शब्दों की भरमार होनी चाहिए उसकी मेमोरी में। अब डॉक्टर कैलाश चंद्र भाटिया ने इस दिशा में कदम उठाया है। उनसे एक ऐसी आशा की जा सकती है कि आने वाले काल में भी वे अधिक उपयोगी कार्य कर सके। तो दोस्तों ये क्वेश्चन थोड़ा लेंथी था, लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट सेंटेंसेस इसमें डाली गई हैं। आप किस तरह से इसको लेंगे, मीन्स लिखने का तरीका मैं बोल रही हूँ कि आप पहला पॉइंट कौन सा लेंगे, इसमें से भी इंपॉर्टेंट सेंटेंस अगर आपको लगती है अकॉर्डिंग टू your marks, 5 number का आता है, 6 नंबर, 10 नंबर का आता है, उस हिसाब से आप इस क्वेश्चन को प्रिपेयर कर लीजिएगा। अगर आपको इस पॉइंट से रिलेटेड, क्वेश्चन से रिलेटेड, कंटेंट से रिलेटेड नोट्स चाहिए तो आप मुझे व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हैं। आपको pdf रूप में मैं ये सारी चीज़ें अवेलेबल करा सकती हूँ। आप अच्छे से तैयारी कीजिए, अच्छे एग्जाम दीजिए। लिखने का पैटर्न सारी चीज़ें मैं आपको साथ साथ बताती हूँ। चैनल पर अगर आप नए हैं तो साथ साथ वीडियो को शेयर, सब्सक्राइब करते रहिए और जितना ज़्यादा हो सके आप लाइक कमेंट ज़रूर कीजिए। अपने मुझे क्यूरीज भी बताइए आपको किस कंटेंट से रिलेटेड वीडियोस चाहिए। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा रहेगा मशीनी अनुवाद की प्रक्रिया और महत्व। ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और में करके जरूर आएंगे, लेकिन कौन सा आ जाता है ये हम गैस नहीं कर पाते हैं। लेकिन यहाँ पे आपको सिर्फ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं दे रही हूँ जो कि सुपर गैस से लिए गए हैं और मैंने इनको अच्छे से प्रिपेयर किया है ताकि आप जैसे कि मैंने लिखा है अगर वैसे भी आप लिख देते हैं तो आपके नंबर्स बिल्कुल एग्जैक्ट जो आप चाहते हैं वही आएंगे।